हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Maths Star में। और दोस्तों मैं हूं रोशन सर। क्लास ट्वेल्व के लिए फिजिक्स में जो चैप्टर दो दिया है, विद्युत विभव एवं धारिता, जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटर, इससे संबंधित इंपोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। तो इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। और ये रहा आज के क्लास का वन नंबर क्वेश्चन। तो क्वेश्चन आप लोग के स्क्रीन पे क्वेश्चन कह रहा है, विभव प्रवणता बराबर होता है। Option number A D X by D V, option number B D R into D V, option number C D V by D X, option number D इनमें से कोई नहीं। तो इस एक नंबर का right answer option number C हो जाएगा, यानी कि D V by D X. Option number C will be right answer of this question. Next question दो नंबर, दो नंबर क्वेश्चन आप लोग के स्क्रीन पे। तो दो नंबर क्वेश्चन कह रहा है, एक समानांतर पट्टिका संधारित की धारिता के लिए निम्नलिखित में कौन सही है। ऑप्शन नंबर ए एप्सिलॉन जीरो बाटा A, option number B epsilon zero D बाटा A, option number C D बाटा epsilon zero A, option number D इनमें से कोई नहीं। तो दो नंबर का right answer option number A हो जाएगा, यानी कि एप्सिलॉन जीरो डी बटा A, sorry option number A होगा दो का आंसर, यानी जो ऑप्शन में दिया है एप्सिलॉन जीरो बटा A. Next question, question number तीन, तीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है आप लोग के स्क्रीन पे, एक बिंदु आवेश क्यू से दूरी पर विभव विद्युत विभव का मान होता है। ऑप्शन नंबर ए वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू बटा R, option number B one बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू बटा R square, option number C Q into R बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो तीन नंबर का right answer option number A हो जाएगा, वन बटा four pi epsilon zero into Q बटा R. Next question, question number four, four number question कह रहा है, आर त्रिज्या के पृथ्वी की विद्युत धारिता होती है। ऑप्शन नंबर ए आर बटा four pi epsilon zero, option number B four pi epsilon zero, option number C four pi epsilon zero बटा आर और option number D four pi epsilon zero into R two. तो चार नंबर का right answer option number B हो जाएगा four pi epsilon zero R. Next question पांच नंबर करा है कि विद्युत विभव बराबर होता है। Option number A Q by W, option number B W by Q, option number C W Q, option number D root under W Q. तो पांच नंबर का right answer option number B हो जाएगा, W by Q is the right answer. Next question, question number six, एक फैराडे बराबर होता है। Option number A one C V, option number B one C V inverse, option number C one C V प्रति square, option number D one C V square. तो सिक्स नंबर का right answer option number B हो जाएगा one C V inverse. Next question सात नंबर क्वेश्चन, सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है, एक सेम क्वेश्चन है, सात नंबर क्वेश्चन, आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा। Option number A C V square, option number B one by two C V square, option number C one by three C V square, option number D one by four C V square. तो सात नंबर का right answer option number B हो जाएगा one by two C V square. Next question आठ नंबर, आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है किसी सूक्ष्म विद्युत द्विध्रुव के मध्य बिंदु से बहुत दूर आर दूरी पर विभव विद्युत विभव समानुपाती होता है। Option number A R, option number B one बटा R, option number C one बटा R square, option number D one बटा आर क्यू. तो आठ नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वन बटा R square. Next question, question number नौ, नौ नंबर का रहा है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में इस क्वेश्चन को पूछा गया है। एक स्टेट कूलाम बराबर कितना कूलाम? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि तीन गुने दस के पावर नौ, ऑप्शन नंबर बी तीन गुने दस के पावर माइनस नौ, option number C one by three गुने दस के पावर नौ और option number D one by three गुने दस के पावर माइनस नौ। तो नौ नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि one by three, one by three गुने दस के पावर माइनस नौ, डी नंबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर, दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आर त्रिज्या के गोलाकार चालक को क्यू आवेश दिया गया है, क्यू आवेश वाले कण को उसके केंद्र बिंदु से पृष्ठ तक ले जाने में किया गया कार्य। Option number A zero, option number B one by four pi epsilon zero capital Q into small Q by R, option number C one by four, one by four pi epsilon zero Q by R, option number D one by one by four pi epsilon zero Q by R. तो इस दस नंबर का right answer option number A हो जाएगा zero. Zero is the right answer of this question. Next question ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है जब एक परिरक्षण आवेश को अनंत से किसी विद्युत द्विध्रुव से लंबवत अर्थक, अर्धक के अनुदिश लाया जाता है तब किया गया कार्य। ऑप्शन नंबर ए धनात्मक, ऑप्शन नंबर बी ऋणात्मक, ऑप्शन नंबर सी शून्य, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। ग्यारह का right answer option number C हो जाएगा, यानी कि शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर, बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक we by M होता है। ऑप्शन नंबर ए विद्युतीय फ्लक्स, ऑप्शन नंबर बी विद्युतीय विभव, ऑप्शन नंबर सी विद्युत धारिता, ऑप्शन नंबर डी विद्युतीय क्षेत्र। तो बारह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि विद्युत धारिता is the right answer. Sorry बारह नंबर का आंसर होगा डी, यानी विद्युत क्षेत्र is the right answer of this question. Next question तेरह नंबर, तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि प्रभावी धारिता पांच म्यू एफ को प्राप्त करने के लिए सिर्फ टू म्यू एफ के कम से कम कितने संधारित की आवश्यकता होगी। ऑप्शन नंबर ए चार, ऑप्शन नंबर बी तीन, ऑप्शन नंबर सी पांच, ऑप्शन नंबर डी छह। तो तेरह नंबर का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी four is the right answer of this question. Next question चौदह नंबर, चौदह नंबर क्वेश्चन ए तथा बी के बीच समतुल्य धारिता आपको देखिए चित्र दिया गया है, तो right answer option number A हो जाएगा बीस बटा नौ म्यू एफ। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में इसको पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यदि शीशे की एक पट्टी को वायु संधारित की प्लेट के बीच खिसकाया जाए तो इसकी धारिता। ऑप्शन नंबर ए बढ़ेगी, ऑप्शन नंबर बी घटेगी, ऑप्शन नंबर सी स्थिर रहेगी, ऑप्शन नंबर डी शून्य होगी। तो पंद्रह का right answer option number A हो जाएगा, यानी कि बढ़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि 100 वोल्ट तक आवेशित करने पर एक संधारित्र की संचित ऊर्जा एक जूल हो तो संधारित्र की धारिता होगी। ऑप्शन नंबर ए दो गुना दस के पावर चार एफ, ऑप्शन नंबर बी दो गुना दस के पावर माइनस चार एफ, ऑप्शन नंबर सी दो गुना दस के पावर दो एफ, ऑप्शन नंबर डी दो गुना दस के पावर माइनस टू एफ। तो सोलह नंबर का right answer option number B हो जाएगा, यानी कि दो गुना दस के पावर माइनस चार F. B number will be right answer of this question. Next question, question number सत्रह। तो देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक म्यू एफ धारिता के दो संधारित्र समानांतर क्रम में जुड़े हैं, इसे श्रेणी क्रम में 0.5 म्यू एफ का एक तीसरा संधारित्र जुड़ा है, परिणामी होगी। ऑप्शन नंबर ए सोलह mu F, option number B बारह mu F, option number C दस mu F, option number D zero point four mu F. तो सत्रह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा zero point four mu F, यानी कि D number will be right answer of this question. Next question, question number अठारह, यानी कि अठारह नंबर क्वेश्चन, आवेशित संधारित्र पर संग्राहक पट्टिका और संघनक पट्टिका आवेश का योग। ऑप्शन नंबर ए शून्य, option number B one microcoulomb, option number C one coulomb, option number D अनंत। तो अठारह नंबर का right answer option number A हो जाएगा, यानी कि शून्य is the right answer of this question. Next question, next question, question number उन्नीस। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि दो समान धारिता सी वाले संधारित्र को समानांतर क्रम में जोड़ने पर उनकी समतुल्य धारिता होती है। Option number A two C, option number B C, option number C C by two, option number D one by two C. तो उन्नीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा टू सी, यानी two C is the right answer of this question. Next question बीस नंबर, विद्युत धारिता का मात्रक होता है। Option number A volt, option number B newton, option number C Faraday, option number D ampere. तो बीस नंबर का right answer option number C हो जाएगा, Faraday is the right answer of this question. Next question, question number इक्कीस, इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक वैद्युत समानांतर पट्टिका संधारित्र की पट्टियों के बीच डाल देने पर धारिता का मान ऑप्शन नंबर ए बढ़ता है, ऑप्शन नंबर बी समान रहता है, ऑप्शन नंबर सी घटता है, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो इक्कीस नंबर का right answer option number A हो जाएगा, बढ़ता है। A number will be right answer of this question. Next question बाईस नंबर, तो बाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है तीन संधारित्र जिसमें प्रत्येक की धारिता सी है श्रेणी क्रम में जुड़े हैं उनकी तुल्य धारिता है। तो ऑप्शन नंबर ए कह रहा है कि थ्री सी, ऑप्शन नंबर बी कर है C by three, option number C C by three, option number D one by three C. तो 22 नंबर का right answer option number C हो जाएगा, यानी कि C by three is the right answer of this question. Next question तेईस नंबर। तो तेईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है वान डी ग्राफ जनित्र एक ऐसी युक्ति है जो उत्पन्न करती है। ऑप्शन नंबर ए प्रत्यावर्ती शक्ति, ऑप्शन नंबर बी उच्च आवृत्ति की धारा, ऑप्शन नंबर सी उच्च वोल्टता, ऑप्शन नंबर डी जल विद्युत। तो तेईस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उच्च वोल्टता। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, समान धारिता के तीन संधारित्र को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर तुल्य धारिता छह म्यू एफ होती है, यदि उन्हें समानांतर क्रम में जोड़ा जाए तो धारिता होगी। ऑप्शन नंबर ए अठारह माइक्रोकूलाम, ऑप्शन नंबर बी चौबीस माइक्रोकूलाम, ऑप्शन नंबर सी चौवन माइक्रोकूलाम और ऑप्शन नंबर डी चौंतीस माइक्रोकूलाम। तो चौबीस नंबर का right answer option number C हो जाएगा, चौवन microcoulomb is the right answer of this question. Next question, question number पच्चीस, धातु का परावैद्युत होता है। Option number A zero, option number B infinity, option number C one, option number D minus one. तो इस पच्चीस नंबर का right answer option number B यानी कि infinity is the right answer of this question. Next question, question number छब्बीस। तो छब्बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वन माइक्रोफैराडे धारिता वाले संधारित की पट्टिका के बीच एक वोल्ट विभवांतर रखने पर आवेशित संधारित की आवेश होगा। ऑप्शन नंबर ए शून्य, option number B one microcoulomb, option number C one coulomb, option number D अनंत। तो 26 नंबर का राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, यानी कि वन माइक्रोकूलाम। तो इस क्लास का ये लास्ट क्वेश्चन होगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बहुत बार इस क्वेश्चन को पूछा है, यानी कि समझ लीजिए कि और आप लोग के एग्जाम में आने का 95% संभावना है। चौसठ समरूप बूंद जिनमें प्रत्येक की धारिता पांच, पांच माइक्रोफैराडे है, मिलकर एक बड़े बूंद बनाते हैं, बड़े बूंद की धारिता। Option number A one farad, option number B बीस माइक्रोफैराडे, ऑप्शन नंबर सी पच्चीस micro coulomb, option number D एक सौ चौसठ माइक्रो फैराडे। तो इस सत्ताईस नंबर का right answer option number B, B हो जाएगा, बीस microfarad is the right answer of this question. तो आज के सेशन का मैंने चैप्टर दो था, जो विद्युत धारा जो चैप्टर दो था, यानी कि चैप्टर का नाम था विद्युत विभव तथा धारिता, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटर से संबंधित काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग को बता दिए हैं। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल वाले घंटी को प्रेस कीजिए ताकि हम जब भी इस प्रकार से वीडियो अपलोड करें या लाइव आए तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचते हैं। तो थैंक यू सो मच, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।